राधे कृष्णा दोस्तों तो स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से मेरे चैनल में। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंटरेस्टिंग सी वीडियो लेके आई हूँ। आज हम आमी और मिर्च बनाएंगे, जो छोटे वाले अमियाँ आती हैं, अमियाँ और मिर्च का अचार बनाएंगे। झटपट से पाँच मिनट बनता है और महीनों तक आराम से ऐसे खा सकते हैं। आमों का सीज़न है, छोटी छोटी अमियाँ आने लगी हैं, तो बहुत ही सिंपल तरीक़ा से और बहुत झटपट से वेरी टेस्टी बनाकर तैयार करते हैं छोटी अमियों का अचार। यहाँ मैंने एक के जी छोटी अमियाँ ली हैं और यहाँ पे ये ढाई सौ ग्राम मिर्च हैं। आप कम या ज़्यादा अपनी क्वांटिटी के हिसाब से भी ले सकते हैं। अमियाँ बिल्कुल कच्ची वाली हैं और तीखी मिर्च नहीं है। आमों को इस तरह से काट लिया है, यानी कि छोटी अमियाँ जो ली हैं हमने उनको चार भागों में काट लिया है और मिर्च को इस प्रकार से कट कर लिया है। आप चाहो तो उनको अलग भी कर सकते हो। तो यहाँ पर कढ़ाई में चार बड़े चम्मच सरसों का ऑयल ले लिया है, उसको अच्छे से गर्म कर लिया है। उसके बाद में एक बड़ा चम्मच भर के सौंफ दाना आता है, उसको डाल देंगे। उसके भुन जाने पर हमने जो छोटे छोटे अमियाँ काट के रखी थी उनको डाल देते हैं। पहले अमियाँ डालना है, आम डाल रहे हैं, उसके बाद में मिर्ची डालनी है। इनको पहले आमों को ऑयल में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए सरसों का ऑयल ही अच्छा रहता है, सबसे बेस्ट रहता है खाने में, और उसमें ही अचार हम बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा बनता है सरसों के तेल में। तो सरसों का ऑयल यूज़ करें। तो इसमें अभी हम हरी मिर्ची डाल देते हैं, जो हमने हरी मिर्च काट के रखी थी उसको डाल देते हैं। गर्मियों के टाइम में आम बहुत अक्सर करके हर गांव में, हर शहर में उपलब्ध होते हैं और इस तरह से बना के रख लो, सब्जी रोटी और आम का अचार, मिर्ची का अचार खाओगे तो बड़ा ही आनंद आता है खाना खाने में। एक बार ज़रूर ट्राई करके देखना। तो यहाँ पर मैं डेढ़ बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर डाल दूँगी। मसाले थोड़े अच्छे से डालेंगे ताकि अच्छा सा टेस्टी सा अचार बने। डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाल देते हैं, या मिर्ची नहीं डालेंगे। यहाँ पे दो बड़े चम्मच हम नमक डाल देंगे, दो बड़े चम्मच डालेंगे क्योंकि आम खट्टे होते हैं तो नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है। तीन बड़े चम्मच सौंफ अजवाइन का पाउडर है, मिक्सी में पीस के रख लिया घर में, उसको डाल देते हैं। जो अचार में पड़ता है सौंफ और अजवाइन का पाउडर, अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहो तो एक चम्मच फालतू अचार का जो पाउडर है वो डाल सकते हो, उससे अचार में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। गैस का फ्लेम एकदम स्लो कर देना है और ढक के रख देते हैं। बीच बीच में इस तरह से चलाते रहिएगा, पानी बिल्कुल नहीं डालना है, तभी हमारी जो आम और अमिया और मिर्ची का अचार है जो काफ़ी दिन चलेगा। अगर आप चाहो तो उसको फ्रिज में रख के महीने दो महीने के लिए स्टोर कर सकते हो। ढक के पका लेते हैं। तो इसको पकने में कम से कम दस मिनट लगेंगे, एकदम स्लो मीडियम गैस पे। पता कैसे चलेगा, ये देखो जो आम है वो अपने आप उनका छिलका अलग हो जाता है। जब आम अपने आप से पक जाते हैं, आपको दिख रहे होंगे। तो बस इसी स्टेज पे हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इनको एक बर्तन में निकाल के रख लेते हैं।
इस बर्तन में निकाल के रख लेते हैं। दोस्तों, वीडियो बहुत पसंद आई होगी, एक बार ज़रूर बना के देखना। गांव में सभी लोग बहुत ही मज़े से खाते हैं, सब्जी के साथ में रख लो थोड़ा सा, बड़ा ही आनंद आता है खाने में। आप अगर फ्रिज नहीं है तो आप बाहर भी कम से कम दस दिन तक इसको ऐसे ही रख के खा सकते हो। अगर फ्रिज है तो उसमें महीने भर के लिए स्टोर करके भी रख सकते हो। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब भी करना। मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग सी वीडियो डालती हूँ अपने चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए राधे राधे।